हाय एवरीवन, मैं अश्विन। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम SSC MTS 2021 इस एग्ज़ाम में जो भी सिनोनिम्स के क्वेश्चंस पूछे गए थे उन्हें डिस्कस करेंगे। ये एग्ज़ाम 48 शिफ्ट्स में हुआ था और इसमें अप्रॉक्सीमेटली जो है 100 के आसपास सिनोनिम्स के क्वेश्चंस आए हुए थे। अब एक ही क्लास में 100 क्वेश्चंस को डिस्कस करना तो पॉसिबल नहीं है और ना ही ये सही तरीका है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा अगर सेशन लंबा होगा तो आप उसमें पढ़ाए के कंटेंट को रिटेन कैसे करेंगे। इसलिए हम क्या करेंगे कि ये पार्ट वन का वीडियो होगा और इसमें हम फर्स्ट 50 वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। पहले 50 वर्ड्स को डिस्कस करेंगे, जो भी सिनोनिम्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको डिस्कस करेंगे। आइए क्लास को शुरू कर देते हैं। आप ये तो जानते ही हैं कि एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम हो, वोकैब, ग्रामर, कंटेंट सब एक जैसा ही रहता है। तो आप बिल्कुल भी ये ना सोचें कि अगर आप एमटीएस के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं तो ये सेशन आपके काम का नहीं है। बिल्कुल काम का है। Even if you not preparing for SSC, आप एसएससी के बाहर cds, nda जैसे एग्ज़ाम्स दे रहे हैं तब भी ये सेशन आपके बहुत काम का है, क्योंकि कहीं नहीं लिखा कि ये क्वेश्चन एसएससी का है और ये क्वेश्चन nda का है, या ये एफ कैट का है और ये एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप का है। सब जगह एक ही जैसे क्वेश्चन, सब जगह एक ही जैसे इंग्लिश पूछी जाती है। आइए सेशन को शुरू करते हैं। ये पहला वीडियो है एमटीएस के जो भी सिनोनिम्स पूछे गए हैं एमटीएस 2021 इस एग्ज़ाम में, उसका ये पार्ट वन है। पार्ट टू में आगे के 50 और जो लगभग पूछे गए हैं वर्ड्स, उनके सिनोनिम्स को डिस्कस करेंगे। आज हम शुरू के 50 वर्ड्स को डिस्कस करते हैं। आइए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप में से जिन भी लोगों को मेरा English grammar, vocab and comprehension का ऑनलाइन कोर्स बाई करना हो, अगर आप ऑफलाइन क्लासेस कर सकते हैं तो मोस्ट welcome. अगर आप ऑफलाइन नहीं कर सकते तो ऐसे में अगर आप ऑनलाइन क्लासेस करना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन है, आप प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर लीजिए। सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ दी है कि कैसे आप बैचेस को बाई कर सकते हो। बहुत सारा फ्री कंटेंट भी वहाँ पड़ा है तो उसे भी आप एक्सेस कर सकते हैं। ये कॉन्टैक्ट नंबर है, ये टेलीग्राम चैनल है, इसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हर क्लास का पीडीएफ और जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं, जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस हैं क्लासेस के, वो सब आपको इसी टेलीग्राम चैनल के थ्रू ही पता चलेंगे। एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन और, अगर आपने इंग्लिश पढ़ रखी है, अब आपको प्रैक्टिस की नीड है, आप अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को करना चाहते हैं, आपका स्कोर नहीं बढ़ रहा है, इंग्लिश आपको आ तो रही है लेकिन प्रैक्टिस की कमी है, तो ये बैच आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। ये बैच ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में रन करता है। अगर आप ऑफलाइन आ सकते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम. अगर आप ऑफलाइन नहीं आ सकते हैं तो you can get enrolled in this batch through online mode. आप इसे ऑनलाइन भी एक्सेस कर सकते हैं। ये बैच भी एप्लीकेशन पे ही है। इस बैच में टोटल में 100 मार्क्स हैं based on latest CGL pattern. Latest CGL pattern का मतलब है एक तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस 45 होंगे हर मार्क में, दूसरा आरसी क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल्स पे विशेष अटेंशन होगी हमारी या रहती है, ठीक। तो ये इस तरीके से आपके लिए हेल्पफुल है। बहुत सारे डेमो वीडियोस पड़े हुए हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप तसल्ली से बैच को एक्सेस करिए, देखिए इसमें जो डेमो वीडियोस पड़े हैं कितने हेल्पफुल हैं आपके लिए, कंटेंट कैसा है, क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन कैसी है, उसका डिस्कशन कराने का तरीका कैसा है। उसके बाद फिर आप एनरोल कराइए इस बैच में। इस कूपन कोड को अप्लाई करने पर जो फ़ी है वो डबल वन डबल नाइन हो जाएगी। आइए क्लास को फाइनली शुरू कर देते हैं। पहला वर्ड है हेस्टी। आपको हेस्टी का सिनोनिम बताना है। आपने एक आ, कहावत नहीं पढ़ी क्या, हेस्ट मेक्स वेस्ट, नहीं पढ़ा? जल्दबाजी का काम शैतान का होता है। हेस्ट मेक्स वेस्ट। हेस्ट का मतलब ही होता है जब आप किसी काम को हड़बड़ाहट में करें, हाँ, जल्दबाजी में करें, एक तरीके से हरी में हो जिसको कह सकते हैं। तो अगर आप हेस्टी हैं तो आप हरीड हैं। साथ ही साथ जब आप जल्दबाजी में कोई काम करते हैं तो काम बिगड़ता भी है, इसीलिए कहा जाता है कि आप रेकलेस भी हैं, लापरवाह जिसको कहा जा सकता है, केयरलेस भी हैं, आप ध्यान नहीं दे पाएंगे क्योंकि आप जल्दबाजी में हर काम को कर रहे हैं ना, तो आप इम्पल्सिव भी हो जाएंगे। अब देखिए sir, restricted, laid back, locked. Restrict मतलब होता है रोकना, ये तो नहीं होगा। हाँ, लॉक्ड मतलब बंद करना, लेड बैक का मतलब होता है आराम से आराम करना, पीछे की तरफ टेक लेना और मस्ती से बैठना, समझ रहे हैं आप? हाँ, लेड बैक जैसे चेयर नहीं होती है, आप चेयर में पीछे की तरफ ऐसे टेक लें और आराम से बैठे, लेड बैक मतलब जिसमें हड़बड़ाहट नाम की कोई चीज़ ही ना हो। अगर आपको एंटोनिम चाहिए होता तो यही एंटोनिम होता, इसी को कहते हैं रिलैक्स्ड होना। क्या कहते हैं सर? रिलैक्स्ड होना। पर चूंकि आपको सिनोनिम चाहिए तो एक्सपेडिशियस होगा। एक्सपेडाइट करने का मतलब ही होता है चीज़ों में तेज़ी लाना। एक्सपेडाइट अगर किया जा रहा है तो जो काम 4 दिन में हो सकता है, कोशिश करके उस काम को जो है तीन दिन में, दो दिन में किया जाएगा तो वो हो जाएगा। एक्सपेडिशियस इसका सही आंसर है। डिमोलिश का सिनोनिम बताना। डिमोलिश का मतलब होता है गिरा देना एक तरीके से, जिसको डिस्ट्रॉय बोलते हैं, ब्रिंग डाउन बोलते हैं, इनफैक्ट पुल डाउन भी कह सकते हैं, है ना। डिस्ट्रॉय करना, गिरा देना, बिल्डिंग्स को गिराना, उसे डिमोलिश करना, पुल डाउन करना कहा जाता है। The plan is to demolish the kitchen area and build a new room. सोच करके देखो, अगर आप नहीं भी डिमोलिश का मीनिंग जानते हैं तो यू हैव अ सेंटेंस, पढ़ के देखिए, लिखा है कि प्लान ये है कि किचन एरिया को क्या किया जाए, डिमोलिश कर दिया जाए और एक नया रूम को बनाया जाए। तो मतलब पढ़ने से लग रहा है कि किचन एरिया को तोड़ दिया जाए और एक नया रूम बनाया जाए। तो जब तोड़ने की बात है तो फिर आप क्या करिए, रेज करिए। रेज का मतलब ही होता है सर एनाइलेट कर देना, ख़त्म कर देना जिसको कह सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर देना पूरी तरीके से, रूट आउट कर देना जिसको आप कह सकते हैं, जड़ से उखाड़ फेंकना। कर्टेल तो रोकने के लिए होता है सर, रोकना एक तरीके से, जिसको कट डाउन करना जिसको कह सकते हैं, कमी लाना, रिड्यूस करना। फोर्ज, फोर्जरी नहीं जानते, ऐसे देखिए फोर्जरी, जालसाजी, फ्रॉड जिसको कह सकते हैं, चीट कह सकते हैं आप। रिफर्बिश, नया कर देना, जिसे आप रेनोवेट कह सकते हैं, आप इसे मेक ओवर भी कह सकते हैं, नया कर देना, रिफर्बिश। रिफर्बिश अच्छा वर्ड है, ना याद हो तो याद कर लीजिएगा सर, राइट। रेज भी कम सुनने को मिलता है, ये भी अच्छा वर्ड है। जब आप बहुत तबाही मचा दें तो आप रेज करते हैं। ऐसे डिमोलिश का मतलब भी एक तरीके से डेवस्टेट कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना है। खास तौर पे डिमोलिश बिल्डिंग को गिराने के लिए इस्तेमाल होता है, इस बात का ध्यान रखें। <clears throat> अगला वर्ड है हम्बल। बहुत ही सिंपल सा वर्ड है हम्बल। उसको बोलते हैं जो बहुत विनम्र है, यानी कि पोलाइट है, जो बहुत कर्टियस है, राइट, मॉडेस्ट है जिसको कह सकते हैं, डिसिप्लिन्ड है जिसको कह सकते हैं आप, अदब करता है बड़े छोटे का, तो मॉडेस्ट मिल गया आपको आंसर। बोल्ड तो जो निर्भीक है, निडर है, जिसे आप ब्रेव कर सकते हैं। असर्टिव भी बोल्ड का सिनोनिम ही है। इसे बेसिकली असर्टिव उसको कहते हैं जो डिमांड कर रहा हो, जिसे लग रहा हो बिल्कुल सही है। इनएक्टिव तो आप जानते ही हैं, डल जिसको कह सकते हैं, पैसिव जो सुस्त टाइप का होता है उसको कहते हैं इनएक्टिव। मॉडेस्ट आप जान ही गए, विनम्र को बोलते हैं, सभ्य को बोलते हैं। एक्सक्यूज मी।
अगला वर्ड है लिथार्जिक। लिथार्जिक का मतलब होता है लेजी, आलसी, लेजी, इंडोलेंट जिसको कह सकते हैं, लैंग्विड बोल सकते हैं, जी यू आई डी, अवर्स भी कह सकते हैं, अनविलिंग, आलसी। This medicine can make you feel lethargic and dizzy. Dizzy मतलब जब आपको उंघाई जैसी आने लगे, आप ड्राउजी फील करें, D R O W S Y. तो लेथार्जिक मतलब आप सुस्त सुस्त महसूस करेंगे, थका थका महसूस करेंगे। तो इन इनएक्टिव करिए ना सर, इनएक्टिव। काइनेटिक आपने पढ़ा नहीं फिजिक्स में, काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा। तो काइनेटिक होने का मतलब तो बहुत एनर्जेटिक होना होता है, एक्टिव जिसको कह सकते हैं। एंटोनिम चाहिए होता तो रखते। विवेशियस का मतलब भी होता है एक तरीके से ऊर्जा से भरा हुआ। विवेशियस बेसिकली खास तौर पे जो बहुत कॉन्फिडेंट है उसको बोलते हैं। मिस्टीरियस जो चीज़ें रहस्यमयी हैं, यानी कि जो इनिग्मेटिक हैं, हाँ, जो जिनके बारे में हर कोई नहीं जानता, आर्केन हो सकती हैं, जिनमें एक मिस्ट्री छिपी हुई है, उसको बोलेंगे। तो kinetic is the right answer. Occlude, ये वर्ड कम सुना होगा आप लोगों ने, मतलब रेयर केस में ये वर्ड सुना होगा। आप इसे न्यू वर्ड की संज्ञा दे सकते हैं सर। ऑक्लूड मतलब होता है रोकना, बैन करना, हिंडर करना, राइट, रोकना, चैलेंज करना, डिले करना जिसको कह सकते हैं। फैसिलिटेट तो नेगेटिव, सॉरी इसका एंटोनिम हो जाएगा। जब आप फैसिलिटेट करते हैं तो आप पुश करते हैं, आप इनकरेज करते हैं। बेसिकली फैसिलिटेट में आप किसी प्रकार से कोई सम्मान, कोई ट्रॉफी देते हैं, और कहा जाता है कि ट्रॉफी के दो मतलब होते हैं। एक तो वो एक एक्नॉलेजमेंट होता है कि आपने अच्छा किया, हम मान रहे हैं। दूसरा वो फेलिसिटेट भी करता है कि आप आगे और बढ़िए, आप और ऐसा कुछ करिए। तो ऑक्लूड को ऑपोजिट हो जाएगा फैसिलिटेट। अब आप समझिए सर थोड़ी देर के लिए, फैसिलिटेट और प्रमोट का मीनिंग एक जैसा ही है, तो फैसिलिटेट और प्रमोट तो नहीं हो सकते, क्योंकि अगर फैसिलिटेट होगा तो प्रमोट क्यों नहीं होगा। फैसिलिटेट में भी आप बढ़ावा दे रहे हैं और प्रमोट में भी आप बढ़ावा देते हैं, तो दोनों ही हो जाएंगे। अब बचे एब्सटेन और ऑब्स्ट्रक्ट। रूल ऑफ एलिमिनेशन से भी आप कम से कम इतना तो समझ गए कि या तो थ्री हो जाएगा या तो फोर हो जाएगा। सही आंसर इसका जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट, रोकना। एब्सटेन मतलब करने का होता है दूर रहना, रिफ्रेन जिसको आप कह सकते हैं, आप इसे अवॉइड बोल सकते हैं, राइट। मलायन, मैलिन भी आप बोलते हैं, मलायन भी बोल सकते हैं। ये रूट है इसमें मैल, जिसका मतलब ही होता है खराब। मलायन करने का मतलब होता है गंदा करना, जिसे आप डिफेम बोल सकते हैं, डिसरिप्यूट बोल सकते हैं, दाग धब्बा है ना, टार्निश जिसको कह सकते हैं, ब्लेमिश कह सकते हैं, स्टेन बोल सकते हैं, मलायन। अब आप समझिए सर, अप्रूव नहीं होगा, बेनिफिट नहीं होगा, कमेंट नहीं होगा, ये आप जानते हो अगर, तो अगर आप बिस्मर्च वर्ड को नहीं जानते, मैं कह रहा हूँ कि मैं खुद नहीं जानता बिस्मर्च वर्ड का क्या मीनिंग है, लेकिन मैं जानता हूँ कि मलायन का मतलब होता है गंदा करना, खराब करना। अप्रूव का मीनिंग मैं जानता हूँ, चीज़ों को सही मानते हुए सैंक्शन कर देना, ग्रांट कर देना, राइट। बेनिफिट फ़ायदे के लिए बोलते हैं। कमेंट का मतलब होता है सराहना करना, जिसको आप प्रेज बोल सकते हैं। अब आप समझो, अप्रूव होएगा नहीं, बेनिफिट होएगा नहीं, कमेंट होएगा नहीं, तो एक ही वर्ड तो बचा सर, बिस्मर्च। बिस्मर्च का मतलब ही होता है गंदा करना, है ना, कीचड़ उछालना जिसको कह सकते हैं, टार्निश बोल सकते हैं। एक ईडियम है कास्ट आ स्लर अपॉन, कीचड़ उछालना किसी पर। रैंडम, रैंडम तो जानते होंगे, कभी भी, कहीं भी, कहीं से भी, जो चीज़ें किसी प्लान्ड वे में ना हो रही हो, कभी भी शुरू हो जाए, कभी भी रुक जाए, कहीं से भी शुरू हो जाए, कैसे भी शुरू हो जाए, वो रैंडम है। जो चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड ना हो, जो चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड ना हो, अनऑर्गेनाइज्ड हो। डेफिनेट का मतलब निश्चित है, वो होगा नहीं। कॉन्टिन्यूस लगातार, रैंडम तो रुक रुक के होता ना, वो इररेगुलर है सर। रैंडम तो इररेगुलर है, वो सडन है एक तरीके से, प्लान है ही नहीं। सिस्टमैटिक भी क्यों होगा सर, चांस होगा सर। सिस्टमैटिक का भी तो यही मतलब होता है कि जो चीज़ें नियम से हो, चांस होता है ना। चांस का मतलब वो एकदम से मिलता है, चांस कोई प्री प्लान तो होता नहीं, मौका मिल गया तो मिल गया, चांस की बात है, मतलब उसमें कुछ कह नहीं सकते आप एक तरीके से, तो उसको बोला जाएगा यहाँ पर। आगे बढ़िए, कुछ याद आ रहा आपको? अभी पीछे ही पढ़ाया मैंने मॉडेस्ट, हम्बल, ये देखो, ए ये देखो, इसमें हम्बल वर्ड है और मॉडेस्ट इसका आंसर है। इसमें देखो मॉडेस्ट वर्ड है, हम्बल इसका आंसर है।
सर ये है बेनिफिट पढ़ने का। एक्सक्यूज मी, ठीक, हाँ बाकी ऑप्शंस अलग हैं, उनका मीनिंग बता देता हूँ मैं। जैसे ये डिसमल मतलब होता है बहुत ख़राब, जिसको कह सकते हैं, जिसे आप एब्जेक्ट भी कह सकते हैं, पुअर कह सकते हैं, वेरी पैथेटिक, ठीक। ग्रेव मतलब होता है गंभीर, सीरियस, जिसे हल्के में नहीं ले सकते सर, जो अलार्मिंग हो। हालांकि ग्रेव का एक मीनिंग नाउन के रूप में देखा जाए तो कब्र भी होता है, इसी से कब्रिस्तान बनता है ग्रेवयार्ड। लेकिन अगर कोई सिचुएशन ग्रेव है तो वो सीरियस, अलार्मिंग है, क्रिटिकल है, राइट। तो humble is the answer. Segregate अलग करना, जानते ही होंगे, सेपरेट इसको बोल सकते हैं, डिसेंबल बोल सकते हैं, डिसइंटेंजल बोल सकते हैं, अलग करना। अनटॉइन बोल सकते हैं, U N T W I N E, अलग करना। डिस इंटेंजल बोल सकते हैं, अलग करना। आइसोलेट हो जाएगा। कोविड के समय याद करिए कि जिन लोगों को कोविड हो रहा था उन्हें आइसोलेट कर दिया जा रहा था, अलग कर दे रहे थे। सबमर्ज तो मिला देना हुआ सर, मिक्स कर देना, डुबो देना जिसको आप कह सकते हैं, ठीक है, हाँ। और ड्रेंच जिसको कह सकते हैं, भिगो देना, डुबो देना, ड्रेंच कर देना। नलीफाई तो शून्य बना देना sir, cease to zero, nullify कर, नल कर देना, नल मतलब ही होता है बेकार, जीरो। तो नलीफाई कर देना मतलब कैंसिल कर देना, एनल हो सकता है, हाँ, खत्म कर देना, समाप्त कर देना। आइसोलेट इसका आंसर हो गया। इंटीग्रेट मिलाना होता है, इंटीग्रेशन नहीं होता। अच्छा, इंटीग्रेटेड सर्किट नहीं होता, सारी चीज़ें आपस में मिली रहती हैं। तो इंटीग्रेट करने का मतलब होता है मिला देना, जिसे आप इनकॉर्पोरेट भी कह सकते हैं, यूनाइट कर देना जिसको कह सकते हैं, इनकॉर्पोरेट कर देना, यूनाइट कर देना, ये इंटीग्रेट का मीनिंग हो जाएगा। आइसोलेट इसका सही आंसर है। आगे बढ़िए और बताइए। वर्ड है ऑप्ट्रूसिव। ऑप्ट्रूसिव का मतलब होता है जो चीज़ें दिख रही हैं सामने से, हाँ, महत्वपूर्ण है लेकिन नेगेटिव तरीके से। जो चीज़ें ऑप्ट्रूसिव हैं वो बड़े स्केल पे हैं, हाँ, और इंटेंसिटी उनकी ज़्यादा है लेकिन वो आपके फेवर में नहीं है। तो परवेजिव, एक्सक्लूसिव, मॉडेस्ट और प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट हो जाएगा सर, क्या हो जाएगा? प्रोमिनेंट। मॉडेस्ट तो सीधा साधा हो गया। एक्सक्लूसिव का मतलब हो जाता है विशेष, परवेजिव का मतलब होता है व्याप्त, जो चीज़ें प्रिवेलेंट हैं, सब जगह मौजूद हैं एक तरीके से, जो चीज़ें वाइड स्प्रेड हैं, यहाँ भी है वहाँ भी है। ऑब्ट्रूसिव का मतलब होता है जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, सिग्निफिकेंट है, जिसको आप साइडलाइन नहीं कर सकते, लेकिन हाँ वो पेनफुल है। ऑब्स्ट्रक्ट करना रोकना होता है, जिसे आप हिंडर बोल सकते हैं, रोकना, हाँ, पाँव में बेड़ियाँ डाल देना, इम्पीड कर देना। आप बताओ सर, कर्ब हो जाएगा। रिप्लेस किसी की जगह पे किसी दूसरी चीज़ को ले आना। रिलीज जाने देना, अगर एंटोनिम चाहिए होता तो ये हो सकता था। अनक्लॉग से, क्लॉग का मतलब रूंधने से होता, बंद हो जाने, हो जाने से, जैसे नालियाँ नहीं बंद हो जाती हैं गंदगी की वजह से, तो अनक्लॉग में तो आप मूवमेंट को स्टार्ट कर रहे हो ना एक तरीके से, तो अनक्लॉग भी एंटोनिम हुआ, क्योंकि क्लॉग में आप रोक रहे हो और अनक्लॉग में आप साफ करके जाने दे रहे हो, तो अनक्लॉग तो ऑब्स्ट्रक्ट का एंटोनिम ही हुआ एक तरीके से। रिलीज भी जाने देने की बात एंटोनिम हुआ। कर्ब का मतलब ही होता रोकना, कर्ब का मतलब ही होता रोकना, जिसे आप कॉम्बैट कह सकते हैं, ठीक, हाँ, रोकना एक तरीके से। तो ये हो जाएगा answer obstruct. I don't know why she wears these eccentric outfits. Outfits बोलते हैं सर कपड़ों को, क्लोथिंग को बोल सकते हैं। मैं समझ नहीं पाता कि वो क्यों इतने अजीबो गरीब कपड़े पहनती है। इसेंट्रिक मतलब बड़ा ही स्ट्रेंज जिसको कह सकते हैं, जो नॉर्मल ना हो एक तरीके से, रेयर हो, हाँ, जो एबनॉर्मल हो उसको, यूनिक भी नहीं, क्योंकि यूनिक तो चीज़ें सबसे हट के अलग होती लेकिन वो अच्छी लगती। इसेंट्रिक में वो चीज़ें अलग होंगी, हट के होंगी, लेकिन अच्छी नहीं लगेंगी, इसेंट्रिक हो जाएगा। बिजार हो जाएगा सर। एलिगेंट तो बहुत बढ़िया, शानदार, जो अपने आप में बेस्ट है, डेलिकेट है, एक्सक्विजिट है, बहुत बढ़िया है। लैविश तो महंगे से हो जाएगा, एक्सपेंसिव और लैविश तो एक जैसे हैं जिसमें पैसा बहुत खर्च हुआ हो। बिजार होगा सर, स्ट्रेंज जिसको कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, स्ट्रेंज, बिजार बोल सकते हैं, इतने अजीबो गरीब। सेक्रेड जानते होंगे सर, सेक्रेड मतलब होता है पवित्र, सेक्रेड मतलब पवित्र होता है, जिसे आप होली भी कह सकते हैं, ठीक, प्योर भी कह सकते हैं, हाँ, पवित्र जिसको कह सकते हैं, शुद्ध है जो चीज़, अच्छी है जिसको कह सकते हैं। तो आपको सिनोनिम ही चाहिए ना, कॉन्सिक्रेटेड हो जाएगा सर। कॉन्सिक्रेटेड का मतलब ही होता है साफ सुथरा जिसको कह सकते हैं, पवित्र जिसको कह सकते हैं, जो चीज़ अच्छी मानी जाए उसको कॉन्सिक्रेटेड बोलते हैं। पवित्र आत्मा, कॉन्सिक्रेटेड सोल, समझ रहे हैं ना? हम्म, जैसे कोई चीज़ अगर साफ सुथरी नहीं है तो उसको साफ कर दिया, गंगा जल छिड़क दिया गया, बोलते नहीं है, एक जगह को साफ सुथरा कर दिया गया पहले, फिर गंगा जल छिड़क दिया गया, वो पवित्र हो गया, कॉन्सिक्रेटेड बोलते हैं। सबमिसिव तो गुलाम टाइप का आदमी होता है, जो स्लेविश है, जो ओबीडियंट है, जो फट से आपकी बात को मानेगा, जो सर्वाइल है एक तरीके से, हम्म, सबसर्विएंट है, कुछ भी आप कह देंगे वो मानेगा। पैशनेट तो आप जानते होंगे, ईगर को बोलते हैं, उत्सुक, जो झाड़ू टाइप का है ना, क्यूरियस जिसको कह सकते हैं, क्यूरियस। एडमेंट जिद्दी को कहते हैं, तो आप इसे स्टबर्न बोल दीजिए, स्टबर्न। ऑब्स्टिनेट एक वर्ड होता है, और अक्सर जो लोग जिद्दी होते हैं वो बदतमीज़ होते हैं, इसीलिए ऑब्डुरेट भी कह सकते हैं। आप रिफ्रैक्टरी भी कह सकते हैं, जो, अ, R E F R A C T O R E, जो इनडिसिप्लिन बच्चे होते हैं वो रिफ्रैक्टरी कहे जाते हैं। एडमेंट जिद्दी टाइप का, खास तौर पे तो आपको स्टबर्न ही या ऑब्स्टिनेट ही रखना चाहिए। तो सेक्रेट का सही सिनोनिम क्या है? कॉन्सिक्रेटेड, जिसे आप प्योर कह सकते हैं, शुद्ध। प्लॉजिबल, प्लॉजिबल मतलब होता है क्या? व्यवहारिक। क्या होता है सर? व्यवहारिक। प्लॉजिबल, प्लॉजिबल का क्या मीनिंग होता है? व्यवहारिक, जो चीज़ें रियलिस्टिक हैं, बुकिश भले ना हो, प्रैक्टिकल हो एक तरीके से, जो चीज़ें क्या हो, रियलिस्टिक हो, प्रैक्टिकल हो, एम्पायरिकल हो, राइट। क्रेडिबल। इरेजिस्टिबल जिसे रोका ना जा सके, जिसे रेजिस्ट ना किया जा सके, रोका ना जा सके, यानी कि जो, अ, अनमैनेजेबल हो रहा हो, है ना, हम्म, और जिसे हैंडल नहीं आसानी से किया जा सकता हो, जो इतना ज़्यादा पैशनेट हो, जिसे आप डिलीरियस भी बोलते हैं कभी-कभी। इरेशनल मतलब बेकार का, अव्यवहारिक, मतलब, अ, नॉनसेंस, यूजलेस टाइप का, डिस्कनेक्टेड, जिसका किसी चीज़ से कोई मतलब ना हो। अनटेनेबल, टेनेबल का ऑपोजिट। टेनेबल का मतलब होता, होता है जो चीज़ें जेन्युइन हैं और, और जिनके पक्ष में आवाज़ उठाई जा सकती, जो डिफेंडेबल हैं, जो डिफेंसिबल हैं, और ये इनडिफेंसिबल हो जाएगा, जिसका बचाव नहीं किया जा सकता, जिसका बचाव नहीं किया जा सकता। क्रेडिबल ही हो जाएगा सर। हाँ, और क्या होगा? इरेशनल अव्यवहारिक हो जाएगा, अतार्किक हो जाएगा, हम्म, जैसे आप इनकोहेरेंट बोल सकते हैं, इरेलीवेंट बोल सकते हैं, इम्पर्टिनेंट कह सकते हैं। अब जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हो और आपको लग रहा है यार हमें तो ये सब आता नहीं, बिल्कुल ऐसा हो सकता है, पर कोई बात नहीं सर, आप पढ़िए सुनिए ध्यान से, धीमे धीमे आएगा आपको, ठीक। हाँ, रेशनल माइंडेड लोग होते हैं। रेशनैलिटी का मतलब ही होता है कि जब चीज़ें तर्कपूर्ण हो, और इरेशनल है तो वो तर्कहीन है। इरेशनल और अनटेनेबल एक दूसरे के सिनोनिम हो सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ें अनटेनेबल हैं उनके बचाव में कुछ कहा नहीं जा सकता, यानी कि वो बिना हाथ पैर की बातें हैं। क्रेडिबल का मतलब होता है जिस पे आप भरोसा करेंगे। हम्म, तो ये आंसर। ग्लूमी कितना चलता फिरता वर्ड है। ग्लूमी का मतलब होता है सैड, दुखी, ब्लीक, होपलेस, दुखी, हताश, डिसमेड, डिस्पेयर्ड जिसको कह सकते हैं, राइट। <clears throat> अब आप देखिए ग्लूमी, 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 डिप्रेसिंग हो जाएगा। कंफर्टेबल तो सहज को बोलते हैं, ब्राइट तो ऑपोजिट हो जाएगा, इंटरप्रेट ब्रेव को कहते हैं, बोल्ड बोल सकते हैं, ठीक है, ब्रेव बोल सकते हैं, इंटरप्रेट ब्रेव, बोल्ड जिसको कह सकते हैं। तो डिप्रेसिंग आपको मिल गया इसका सही answer. He was critically injured in the accident. एक एक्सीडेंट हुआ और उसमें वो क्रिटिकली इंजर्ड हो गया। तो जब वो क्रिटिकली इंजर्ड हो गया यानी कि बहुत ज़्यादा घायल हो गया है ना, तो आप उसे सीरियसली कह लीजिए, बहुत ज़्यादा, एक्सेसिवली, सीवियरली बोलिए। फेवरेबली क्यों होगा, ये तो अच्छी बात है। ट्रिवियली का मतलब होता है गैर ज़रूरी सर, छोटी छोटी बेकार की बात है, मतलब जो एसेंशियल नहीं है कहीं से। कॉन्फिडेंटली का मतलब तो हो जाएगा कि जब आप कॉन्फिडेंट हैं। सीवियरली अच्छा खासा जिसको कह सकते हैं, अच्छा खासा बोल सकते हैं। तो क्रिटिकली या सीवियरली, एक्सेसिवली, हाँ बहुत ज़्यादा।
एडवेंट, ध्यान से देखिएगा, एडवेंट को, एडवेंट का सिनोनिम बताना है। क्या हो सकता है एडवेंट का सिनोनिम? सोचिए। एडवेंट को आगे बढ़ाइए, एडवेंचर हो गया, हुआ एडवेंचर, कुछ नया करना। एडवेंचर के दो अर्थ होते हैं, एक की कुछ रिस्की करना और दूसरा कि कुछ हट के नया करना। तो एडवेंट का मतलब होता है जो चीज़ नई है, जो चीज़ पहले नहीं थी, जिसका अब आगमन हुआ है, जिसकी अब शुरुआत हुई है। तो एडवेंट ऑफ समथिंग का मतलब है उसका होना, उसका आना, उसका अराइवल, उसका एग्जिस्टेंस में आना, उसका एग्जिस्टेंस में आना, come into existence, right. Purpose तो पर्पस हो गया, उद्देश्य। डिपार्चर जाना, ये एंटोनिम है सर। बुद्धि लगाओ, अगर एडवेंट नहीं जानते तब भी डिपार्चर अराइवल जैसे दो कॉन्ट्रडिक्टरी वर्ड्स अगर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि संभवतः इन्हीं में से कोई एक इसका आंसर होगा, चाहे सिनोनिम हो चाहे एंटोनिम हो। समझ रहे हैं? मैरी, अरे क्रिसमस आता है और क्या बोलते हैं, मेरी क्रिसमस बोलते हो। फिर मेरी मतलब होता है सर चीयर करना, खुश होना, सेलिब्रेट करना, चीयर करना, एंजॉय करना, खुश होना। ये देखिए मिल गया। मोरोस तो अभी जो वर्ड आपने पीछे ग्लूमी पढ़ा था उसका सिनोनिम था। सोमबर भी इसी का सिनोनिम है, सैड। एंग्री आप जानती हैं, गुस्से में। मोरोस और सोमबर दोनों का मतलब दुखी से है सर, और मेरी खुशी से है और हैप्पी भी खुशी से। क्या होता है सर, जब आप तैयारी करते हो तो कहीं ना कहीं से एक हेल्प मिलती है। आप मेरी को नहीं जान रहे हैं, मोरोस और सोमबर से बात बनेगी, बिल्कुल बात बनेगी सर, कहीं ना कहीं से ज़रूर फायदा होगा आपको। कैलस, कैलस तो बहुत ही चलता फिरता वर्ड है, बहुत सिंपल सा वर्ड है। कैलस का मतलब होता है जब आदमी बहुत ज़्यादा क्रूअल हो, रूड हो, हार्श हो, हार्ड हो, डेस्पोटिक हो, तानाशाही टाइप का हो, बहुत कठोर, ब्रूटल हो जाएगा। प्रॉब्लमेटिक तो जिसमें समस्याएं हो, लार्ज बड़ा, ह्यूमेन एंटोनिम है सर कैलस का, क्योंकि ह्यूमेन का मतलब होता है काइंड, दयालु, मर्सीफुल जिसको कह सकते हैं, जिसे आप कंपैशनेट बोल सकते हैं, सिंपैथेटिक बोल सकते हैं।
सिंपैथेटिक बोल सकते हैं। Medicine should be ordered by the generic name, not by the proprietary or trade name. Medicines को ऑर्डर किया जाना चाहिए उनके जेनेरिक नेम से। जेनेरिक नेम का मतलब होता है जो सॉल्ट उसमें होता है उसके नाम से, ना कि जो प्रोप्राइटरी और ट्रेड नेम कि जिसकी वो संपत्ति है उस नाम से। जेनेरिक का मतलब कॉमन से होता है, सिंपल से होता है, जनरल हो जाएगा। एक्सक्लूसिव तो विशेष हो गया, ऑपोजिट चाहिए होता अगर तो एंटोनिम हो जाता। इंडिविजुअल, मुझे तो ऐसा लगता है ये वर्ड गलत जो है, आ, मतलब एमटीएस में पूछ लिया गया। मेरे हिसाब से यहाँ इंडिविजुअल होना चाहिए था, व्यक्तिगत जिसको कहते हैं। जनरल का ऑपोजिट इंडिविजुअल हो जाता, स्पेसिफिक भी सिनोनिम हो जाता। बाकी अगर इंडिविजुअल का कोई मीनिंग है तो मैं जानता नहीं, माफ़ करिएगा। तो <clears throat> जेनेरिक मतलब साधारण, जनरल, सिंपल जिसको कह सकते हैं। इंटरवीन करना नहीं जानते? इंटरवीन करने का मतलब होता है बीच में घुसना, बोलना। यद्यपि इंटरवीन एक पॉजिटिव वर्ड है, आप इंटरवीन इसलिए करते हैं कि ताकि स्थिति को बिगड़ने से आप बचा लें, चीज़ों को सुधारने के इरादे से इंटरवीन किया जाता है, हस्तक्षेप किया जाता है। तो मीडिएट करना एक तरीके से, क्या करना? मीडिएट करना, इंटरवीन। अब बताओ क्या होगा? आर्बिट्रेट हो जाएगा, आर्बिट्रेट हो जाएगा। आर्बिट्रेट का मतलब भी होता है मध्यस्थता करना। तो चाहे मीडिएट करना बोलो या आर्बिट्रेट करना बोलो या इंटरवीन करना, मध्यस्थता। कंबाइन का मतलब होता है कई सारी चीज़ों को आपस में मिला लेना। कोलेस का भी यही मतलब है, चीज़ों का जो एक कलेक्शन होता है, कोलाज जिसको कह सकते हैं, उसे ही कोलेस भी बोलते हैं। एम्बॉडी करने का मतलब होता है किसी चीज़ का बेस्ट वर्जन होना, मतलब आप एक तरीके से आइडलाइज करते हो उस चीज़ को, है ना, उस चीज़ को बहुत बेहतर तरीके से आप दुनिया के सामने पेश करते हो, तो आप उसका बेस्ट वर्जन हो तो आप एम्बॉडी करोगे। तो इंटरवीन का मीनिंग क्या है? मध्यस्थता करना। सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, आर्बिट्रेट करना। सिनिस्टर पाप से रिलेट करता है, भूत से रिलेट करता है। सिन का मतलब ही होता है भूत, जिसको आप घोस्टली बोल सकते हैं, जिसको आप फ्राइटनिंग कह सकते हैं, डरावना टाइप से। तो आपको मिल गया ना, एविल मिल तो गया, क्यों पीछे पड़े हैं? पर्टिनेंट का मतलब होता है किसी चीज़ से संबंधित, इसके साथ टू लगता है, जिसका मतलब होता है एसेंशियल, आवश्यक, रेलेवेंट जिसको कह सकते हैं, ज़रूरी।
सेंटली तो सेंट मतलब पवित्र होता है ना, होली हो जाएगा। प्लीजेंट मतलब फेवरेबल, जो आपके पक्ष में हो जिसको कह सकते हैं। आपको सिनिस्टर इविल हो जाएगा सर। कंसीड, कंसीड मतलब होता है मान लेना, स्वीकार कर लेना एक तरीके से, इजाज़त दे देना, कंसीड करना। पहले मना करते रहना, मना करते रहना, फिर कहना ठीक है चलो कर लेते हैं, कंसीड करना। ये मान लेना कि आप ठीक नहीं है, आपसे चूक हुई है, आप गलत हैं और सामने वाले लोग सही कह रहे हैं। तो कंसीड करने का मतलब होता है फाइनली जब आप चीज़ों को एडमिट कर लें, स्वीकार कर लें, तो, तो परमिट हो जाएगा सर। रिजेक्ट मना करना, डिनाई मना करना, फैसिनेट तो अपनी ओर अट्रैक्ट करना होता है, खींचना जिसको कह सकते हैं। तो अपनी ओर खींचना नहीं है सर, हाँ बेसिकली अलाउ करना, परमिट करना, ठीक है चलेगा, एडमिट कर लेना। We need to protest against this policy, हमें चाहिए कि हम इस पॉलिसी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करें। अरे सर प्रोटेस्ट करने का मतलब क्या है? विद्रोह करना, रेजिस्ट करना, अगेंस्ट में जाना एक तरीके से, हेजिटेट करना, रेजिस्ट हो जाएगा, ठीक। असेंट का मतलब होता है अग्री करना, सहमत होना। वैलिडेट का मतलब होता है अप्रूव करना, चीज़ों को सही बनाना। पर्क, जो चीज़ें इंसेंटिव का काम करती हैं एक्स्ट्रा में, उन्हीं को हम पर्क कह देते हैं। तो प्रोटेस्ट करने का मतलब होता है विरोध करना, रेजिस्ट करने का मतलब भी यही होता है रोकना। तो रेजिस्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। असेंट अग्री करना, वैलिडेट अप्रूव करना, पर्क इंसेंटिव या बोनस या एरियर्स को बोल सकते हैं। डेफिशिएंट, डेफिशिएंट मतलब होता है कमजोर। सर एक टर्म आपने पढ़ा नहीं एड्स के फुल फॉर्म में, acquired immuno deficiency syndrome. D का मतलब डेफिशिएंसी ही है, डेफिशिएंसी मतलब कमजोरी, और डेफिशिएंट का मतलब हो जाएगा कमजोर। तो आप बताइए सर <coughs> क्या लगता है क्या होना चाहिए डेफिशिएंट का जो सिनोनिम है जिसका मतलब है कमज़ोर, उसका क्या हो सकता है? कम, हम्म, कमी। देखो सर इनकम्प्लीट होगा क्योंकि डेफिशिएंसी का मतलब कमी से है, तो चीज़ें पूरी नहीं है, तो डेफिशिएंट मतलब जिसमें कमी है तो वो इनकम्प्लीट है। होल मतलब हो जाएगा पूरा का पूरा, ऑपोजिट। इंटीग्रल मतलब होता है ज़रूरी, जिसे आप इंपॉर्टेंट कह सकते हैं।
आप एसेंशियल भी कह सकते हैं। स्लीक मतलब तो होता है अट्रैक्टिव टाइप से, समझ रहे हैं, जो शाइन कर रहा हो, एलिगेंट हो एक तरीके से, शाइनिंग, स्मूदी, शाइनिंग, स्मूथ, ये सब हो जाएगा। डेफिशिएंट का सही मीनिंग मिल गया आपको, इनकम्प्लीट। प्रोवोक, उकसाना, भड़काना, जानते होंगे सर। प्रोवोक, इंसाइट कर देना जिसको कह सकते हैं, इंस्टिगेट करना कह सकते हैं, भड़काना, इनरेज करना कह सकते हैं। अब बताओ सर, अराउज हो जाएगा। कंस्ट्रेंट तो रोकने को हो जाएगा, जिसको आप रेजिस्ट बोल सकते हो, रोकना, स्टॉप बोल सकते हैं। अराउज उमड़ना सर एक तरीके से, बढ़ना जिसको कह सकते हैं, ग्रो करना। इनहिबिट डराने से रिलेट करता है, शायद स्लैक का मतलब भी डरने से ही होता है। इनहिबिट का मतलब तो फियर से होता ही है सर, डर से। एप्रीहेंड जिसको कह सकते हैं, भय जिसको कह सकते हैं। शायद स्लैक का भी मीनिंग डर से ही होता है, I am not pretty sure, आप चेक कर लीजिएगा। These figures have been greatly exaggerated. इन फिगर्स को बहुत एग्जैजरेट किया गया है, इन फिगर्स को बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट किया गया। अब जब एग्जैजरेट किया गया है मतलब बहुत बढ़ा चढ़ा के दिखाया गया है, पेश किया गया है, तो इसको आप ओवर स्टेट कह सकते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा दिया गया। तो फिर आपको सिनोनिम ही तो चाहिए, मैग्नीफाइड करिए। अंडर स्टेटेड एंटोनिम हो जाएगा अगर ये होता है कि कम किया गया, मैग्नीफाइड कर दीजिए, बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया। <coughs> बिलिटल्ड, तुच्छ कर देना, छोटा कर देना, इग्नोर, ना ध्यान देना। तो एग्जैजरेट करना मतलब उसे और बढ़ाना, उसे उसे और सरकमलोक्यूट कर देना, बहुत राउंड अबाउट में चीज़ों को बोलना, इनलार्ज कर देना। मैग्नीफाई, एम ए जी एन का मतलब ही होता है चमक, चमकदार, ज़्यादा बड़ा, मैग्नीफाइड। इननेट, इननेट का मतलब होता है सर स्वाभाविक। क्या होता है? स्वाभाविक होता है इसका मीनिंग इननेट, जिसको आप नेचुरल बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं सर? नेचुरल बोल सकते हैं। हम्म, मतलब जो चीज़ आप में है जिसे आप इनबॉर्न बोल सकते हैं, हाँ, जो जन्म से ही है, इंट्रिंसिक, स्वाभाविक, सीखा हुआ नहीं, लर्न्ड नहीं, लर्न्ड नहीं, सीखा हुआ बिल्कुल भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी नहीं लगता आपको होना चाहिए, डी।
इनहेरेंट का मतलब ही होता है जो आपने अपने माँ बाप से सीखा है, लिया है एक तरीके से, तो ये हो जाएगा। इननेट मतलब होता है खाली, खोखला, बेकार, जिसे वॉइड कह सकते हैं, खाली खोखला। इन्योर्ड मतलब होता है हैबिचुअल, आदती, आ, आदती जिसको कह सकते हैं, इन्योर्ड हैबिचुअल, जिसको आप अकस्टम्ड कह सकते हैं या हाँ एडिक्टेड भी कह सकते हैं, आदि। तो तुमको इननेट का क्या चाहिए था, सिनोनिम चाहिए था ना, इनहेरेंट हो जाएगा, स्वाभाविक, पैदाइशी। लग्जरियंट, सर लग्जरियस नहीं लिखा है, लग्जरियस का मतलब होता है सुख सुविधा से भरा हुआ, है ना, बढ़िया सा घर हो, ये हो, वो, नौकर चाकर हो, वो लग्जरियस है। लग्जरियंट का मतलब होता है हरा भरा, फुल ऑफ वेजिटेशन जिसको कह सकते हैं, हरा भरा, पेड़ पौधों से, फूलों से लदा हुआ हो तो वो लग्जरियंट हो गया। किसी जगह पर घास का मैदान हो तो लग्जरियंट एरिया हो गया, हम्म, आसपास सब पेड़ पेड़ ही है तो लग्जरियंट हो गया, पेड़ पौधों से, हवा से भरा हुआ, लग्जरियंट बोलते हैं इसको। अब बताओ सर, फ्लरिशिंग हो जाएगा और क्या होगा। मीगर मतलब थोड़ा, स्कैंटी। स्पार्स मतलब होता दूर दूर, दूर दूर। और फ्लरिशिंग का मतलब ग्रो करने से होता है, जिसको आप थ्राइविंग भी कह सकते हैं, thriving, T H R I V I N G. Combative का मतलब होता है जहाँ पे चीज़ें लड़ी जाएंगी, कम्बैटिव एयरक्राफ्ट्स होते हैं ना, जब फाइट की बात आती है, combative approach, aggressive approach, fighting approach इसको कह सकते हैं। लग्जरियंट बहुत हरा भरा, फ्लरिशिंग ग्रो करता हुआ, आगे बढ़ता हुआ, हरा भरा जिसको कह सकते हैं। अब देखिए डिजॉल्व, डिजॉल्व, हम्म, डिजॉल्व घोलना जिसको कह सकते हैं। जब आप सब चीज़ों को जब घोल देंगे ना तो चीज़ें कम पड़ जाती, कमज़ोर हो जाती हैं। ऐसी चीज़ों का एक अस्तित्व है। आप पानी में ही चीनी को घोलिए तो चीनी के दाने छोटे छोटे हो गए, ख़त्म हो गए कुछ देर के बाद। तो डिज़ोल्व करने का मतलब कमज़ोर बनाना होता है सर। जब चीज़ें डिज़ोल्व करती दूसरे में घुल जाती हैं, है ना, जिसको आप भंग हो जाना भी कहते हैं, खत्म हो जाना भी कहते हैं, कमज़ोर होना। देखो इमर्ज नहीं होगा, इमर्ज एंटोनिम है, इमर्ज में चीज़ें उभर के सामने आएंगी और डिज़ोल्व में तो मिल रही हैं ना सर, फेड हो जाएगा। कंसोलिडेट करने का मतलब होता है ताकत देना, स्ट्रेंथन करना, मजबूत बनाना। और फेड मतलब होता है कमजोर हो जाना, फेंट जिसको कह सकते हैं, फेंट, फेंट। रिपेयर आप जान रहे हैं, रिपेयर करना, चीज़ों को सही करना, बेसिकली सुधारना जिसको कह सकते हैं, इम्प्रूव करना कह सकते हैं, राइट। तो डिसॉल्व घोलना, डिसॉल्व मतलब घोलना, तो, तो, तो फेड हो जाएगा सर। ध्यान से समझिए, वरना आप पढ़े हैं कि डिसॉल्व का मीनिंग घोलना होता पानी में, असेंबली को डिसॉल्व किया जाता है, फिर आप ऑप्शंस को देख के जान नहीं पाओगे कि फेड कैसे होगा। फेड का मतलब ही होता है चीज़ों को कमज़ोर पड़ना। जब आप डिसॉल्व करेंगे तो अस्तित्व खत्म होगा, कमज़ोर पड़ेगा अस्तित्व। डिसॉफिट टू बैनिश, बैनिश का क्या मतलब है? बैन कर देना ना, प्रतिबंधित कर देना, डिबार कर देना एक तरीके से, एक्सक्लूड कर देना, अलग कर देना, प्रिवेंट कर देना। अब बताओ क्या होगा? एग्जाइल हो जाएगा, बाहर का रास्ता दिखाना। डिस्ट्रेस का मतलब हो जाता है तकलीफ, दुख जिसको कह सकते हैं, समझ, जिसको आप एगनी बोल सकते हैं, एंग्विश बोल सकते हैं, सफरिंग बोल सकते हैं, तकलीफ, सफरिंग। रिवॉल्ट तो विद्रोह को कहते हैं, म्यूटिनी बोल सकते हैं, चैलेंज करना बोल सकते हैं, म्यूटिनी, हाँ, डिफायंस बोल सकते हैं, बगावत। परसीवियर का मतलब होता है परसिस्ट करना, चीज़ों के साथ चलते रहना, मतलब डटे रहना, अड़े रहना एक तरीके से, कंटिन्यू करना, रुकना नहीं, कंटिन्यू करना, रुकना नहीं एक तरीके से। तो परसीवियर हो गया, रिवॉल्ट हो गया, एग्जाइल, लिव इन एग्जाइल होता ही सर, वानप्रस्थ, दूर रहना सबसे, जिसको आप सेक्लूजन बोल सकते हैं, हाँ, सॉलिट्यूड बोल सकते हैं, सॉलिट्यूड, सेक्लूजन, सॉलिट्यूड, ये सब बोल सकते हैं, अलग। The laws are strong but never enforced. Enforce मतलब होता है लागू कराना। क्या होता है सर? लागू, अप्लाई जिसको कह सकते हैं, अप्लाई करना, एनफोर्स करना, अप्लाई करना जिसको कह सकते हैं, ब्रिंग इन टू फोर्स जिसको कह सकते हैं, और प्रोमलगेट कह सकते हैं, ठीक। तो आप बताओ सर, इम्पोज नहीं होगा। डाइल्यूट तो कमज़ोर बनाना होता है सर, डाइल्यूट करने का मतलब होता है पतला कर देना, जिसको वीकेन कह सकते हैं, कमज़ोर बनाना। अबैंडन छोड़ देना, त्याग देना जिसको कह सकते हैं, जिसे आप डेजर्ट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? डेजर्ट। इम्पोज लाद देना, इम्पोज मतलब लाद देना, लागू कर देना।
डिसरिगार्ड मतलब ध्यान ना देना, कंसीडर ही ना करना, जिसको आप डिसरिस्पेक्ट भी बोल सकते हैं कई बार चाहें तो। ठीक, आंसर तो मिल गया सर। एनफोर्स मतलब लागू करना, इम्पोज मतलब भी लागू करना हुआ। इंट्रिकेट, इंट्रिकेट का मतलब होता है चीज़ें जब बहुत छोटी छोटी हों, कॉम्प्लेक्स हो, अलग अलग साफ साफ ना हो, गूढ़ हो जिसको कह सकते हैं, पेचीदा हो जिसको कह सकते हैं। इंट्रिकेट बहुत कॉम्प्लेक्स, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स जिसको कह सकते हैं। कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा सर। बेसिक तो सिंपल हो गया, जो चीज़ें बेसिक होती हैं वो सिंपल होती हैं। पेंटेड अलग हो गया, डेवलप्ड भी अलग हो गया, कॉम्प्लिकेटेड हो गया। जो चीज़ें समझना मुश्किल हो रही हो, जाना उधर मुश्किल हो रहा हो, बहुत complicated. Extravagantly, all branded shoes are priced extravagantly. Sir extravagant का मतलब ही होता है खर्चीला, तो एक्स्ट्रावैगेंट होने का मतलब जैसे एक्सपेंसिव हो गया। इसमें लिखा है कि सारे ब्रांडेड शूज़ का जो प्राइस है बहुत ज़्यादा होता है, तो एक्स्ट्रावैगेंटली मतलब बहुत ज़्यादा, तो एक्सपेंसिव जैसे हो जाएगा, मच हाई जिसको कह सकते हैं। आप बताओ सर, इकोनॉमिकली तो एंटोनिम है, इकोनॉमिकली में आप कम से कम में खर्च करेंगे, मॉडेस्टली में भी आप सीमित ही रखेंगे, ये भी एक तरीके से एंटोनिम हो सकता है। मीगरली भी एंटोनिम है सर, कम में कम, कम से कम, एक्सपेंसिवली ही हो जाएगा। सर मॉडेस्टली कम, इकोनॉमिकली, इकोनॉमिकल अगर आप हैं तो बहुत सोच समझ के पैसा खर्च करेंगे। मीगर का मतलब ही होता है थोड़ा मीगरली, एक्सपेंस एक्सपेंसिवली हो जाएगा। एक वर्ड इसमें एक्स ऑर्बिटेंट होता है, तो एक्स ऑर्बिटेंटली हो जाएगा। एक्स ऑर्बिटेंट का यही मतलब है कि जब दस रुपए की चीज़ सौ रुपए में आप खरीद रहे हो तो एक्स ऑर्बिटेंट हो गया। हर्डल नहीं जानते भैया, कितना सिंपल है। हर्डल बाधा, बाधा जिसको आप ऑब्स्ट्रक्शन कह सकते हैं, चैलेंज, इंपेडिमेंट। अरे लिखा तो था <laughs> मुझे लगा ला मैं लिख दूं। प्रोग्रेस एंटोनिम, एक्सेसरी जो आपके फेवर में सपोर्ट का काम करती हैं, एड हेल्प को कहते हैं, एड हेल्प को, मदद को कहते हैं। तो हर्डल एक तरीके से रुकावट को, घेरे को, बाधा को कहते हैं, तो इम्पेडिमेंट सिनोनिम हो जाएगा। लेबोरियस नहीं जानते हैं, अरे लेबोरियस मतलब हार्ड वर्किंग।
डिलीजेंट, हार्ड वर्किंग, इंडस्ट्रियस जिसको कह सकते हैं, इंडस्ट्रियस। अब देखिए अनसोफिस्टिकेटेड का मतलब हो जाता है असभ्य। सोफिस्टिकेटेड होने का मतलब होता है कि आप सभ्य हैं, अनसोफिस्टिकेटेड मतलब आप असभ्य हैं, इनडिसिप्लिन्ड हैं, अनसिविलाइज्ड हैं। प्रोफेन का मतलब भी गंदा खराब होता है, जिसमें कमी हो एक तरीके से, जिसमें फॉल्ट हो, तो फॉल्टी बोल सकते हैं। असिडुअस मेहनती को कहेंगे। ये देखिए मिल गया आंसर, मिल गया ना, असिडुअस मेहनती। पॉम्पस तो जो भड़बड़ काटता हो, जो बोस्टफुल हो एक तरीके से, जो बहुत ज़्यादा शब्दों का इस्तेमाल करता हो एक जरा सी बात को कहने के लिए, जिसको वर्बोस भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? वर्बोस। तो असिडुअस हो जाएगा मेहनती जिसको कहते हैं। ग्रीव दुख व्यक्त करना, ग्रीव बना है सर ग्रीफ से, ग्रीफ दुख, ये एफ लगे होने की वजह से नाउन है और ये वी ई लगे होने की वजह से वर्ब है। ग्रीव मतलब दुख व्यक्त करना, जिसको आप आ, कह सकते हैं मोर्न करना, बी मोन करना, दुखी होना, परेशान होना। ये देखिए मोर्न हो तो क्या। टेम, टेम करने का मतलब होता है कंट्रोल करना, नियंत्रण में लेना। एनिमल्स को टेम किया जाता है, कभी नाक में डोरी डाल करके, तो कभी गर्दन में कुछ फंसा करके, समझ रहे, टेम किया जाता है मतलब अपने नियंत्रण में रखा जाता है। अश्योर भरोसा दिलाना, रिजॉइस करना मतलब एंजॉय करना जिसको कह सकते हैं, चीयर, अश्योर, कंफर्म करना। तो ग्रीव का सिनोनिम मोर्न हो गया। Alleviate nausea, some single simple changes in eating habits, खान पान की जो आदतें हैं उसमें कुछ सिंपल चेंजेस अगर किए जाएं तो उससे नोजिया, नोजिया मतलब नींद, उंघाई को एलिविएट किया जा सकता है, दूर हटाया जा सकता है, ख़त्म किया जा सकता है, कम किया जा सकता है। एलिविएट मतलब रिमूव करना, अगर तकलीफ़ है तो तकलीफ़ को सुधारना, जिसको आप इम्प्रूव भी कह सकते हैं, समझ रहे हैं ना, चीज़ों को सुधारना, एलिविएट करना, कम करना और कुछ बेहतर कर देना एक तरीके से, रिलीव हो जाएगा, आराम से रिलेट करेगा, किसी रिलीफ से बना हुआ रिलीव है। शार्पन तो मजबूत करना हुआ। प्लेग, प्लेग एक आफत है, बीमारी, प्लेग का मतलब ही होता है बाधा, समझ रहे हैं ना, बाधा। एक्सेसरबेट और ख़राब कर देना, जिसको आप वर्सन बोल सकते हैं, मुझे याद है कि शायद क्लास में इसी सेशन में पहला वर्ड एक्सेसरबेट या शुरुआत में कोई वर्ड था, खराब करना, रिलीव आराम पहुंचाना, आराम दिलाना, ठीक, सूद जिसको कह सकते। प्रोब, प्रोब मतलब इंक्वायरी भैया, प्रोब मतलब क्या होता है? छानबीन करना, तलाशी लेना, इंक्वायरी हो गया, इन्वेस्टिगेट हो गया, इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेट, ये सब हो गया। प्रोब लो, सर्च हो जाएगा सर। मोटिवेट तो अलग वर्ड हो गया। इनवाइट बुलाना, पुश धक्का देना, है ना, बढ़ावा देना, जिसको आप इनकरेज भी करना कह सकते हैं। लेकिन प्रोब का मतलब तलाशी लेने से है, सर्च करना, लुक फॉर, इंक्वायरी करना। क्लैंडेस्टाइन कितना इंपॉर्टेंट वर्ड और कितना पॉपुलर भी है, छिपा हुआ, छिपा हुआ जिसको आप हिडन बोल सकते हैं, कोवर्ट बोल सकते हैं, छिपा हुआ, सीक्रेट बोल सकते हैं। अब बताओ, ओपन से एंटोनिम हो जाएगा, अंडर कवर, ओपन एंटोनिम। ब्लैटेंट मुंह पे, ये भी एंटोनिम, ब्लैटेंट भी सामने खुल्लम खुल्ला मुंह पे बिल्कुल, ओपन भी खुलकर एंटोनिम हुआ। अंडर कवर हो जाएगा सर, दबे पांव, छिप कर जिसको कह सकते हैं, हिडन फॉर्म में। ऑर्नेट तो ऑर्नामेंटल नहीं होते, ऑर्नामेंट्स नहीं होते, सजाना जिसको आप कह सकते हैं, तो गार्निश टाइप से हो सकता है, डेकोरेट टाइप से हो सकता है। प्लीजेंट, प्लीजेंट एक सरल वर्ड है। प्लीजेंट का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है खुशनुमा, खुश जिसको कह सकते हैं, डिलाइटफुल हो जाएगा सर, प्लीजेंट, डिलाइटफुल, हैप्पी बोल सकते हैं आप। ऑफुल बड़ा ही खराब, जिसको आप ड्रेडफुल भी कह सकते हैं। फेथफुल, लॉयल, सॉरोफुल मतलब दुखी, सैड, डिलाइटफुल मतलब चीयरफुल। विवेशियस, बताइए सर विवेशियस का क्या हो सकता है? Vivacious, these colours add vivacious and fairy like effect. Vivacious मतलब मैंने बताया था ना, ऊर्जा से भरा हुआ, fairy like effect to my dress, मतलब नया कर देना, पैशनेट बना देना, एनर्जेटिक बना देना, न्यू कर देना जिसको कह सकते हैं। हम्म? तो क्या होगा बताओ? इम्प्रेसिव है कहीं पे? है ही नहीं। अगर इम्प्रेसिव होता तो वो हो जाता, नहीं है, क्या करें सर? रिप्रेस्ड नहीं कहेंगे, रिप्रेस्ड का मतलब तो दबे होने से है, दबाने से, रिप्रेस्ड फीलिंग जिसको आप सबड्यूड कह सकते हैं, ठीक। इम्पैसिव इनएक्टिव को कहते हैं, जो सक्रिय ना हो उसे कहते हैं। स्पार्की होगा सर, स्पार्क मतलब ही होता है चमकना, ग्लूमी सैड हो जाएगा। मिल गया ना सर, ग्लूमी सैड हो जाएगा, तो स्पार्की हो गया। I may sound crazy but I am not imbecile. बताओ, मैं क्रेजी लग सकता हूँ, मतलब मनमौजी टाइप का, पगला टाइप का, लेकिन मैं हूँ नहीं इम्बेसिल। इम्बेसिल मतलब स्टूपिड, बेवकूफ़, फुलिश, जो जानता नहीं क्या सही है क्या गलत है, मतलब डांस है वो। देखो क्रेडिबल मतलब जिस पे विश्वास किया जा सके, प्रूडेंट मतलब होशियार को कहते हैं, शार्प को कहते हैं, एंटोनिम चाहिए नहीं हमें। सेज भी समझदार को कहते हैं, एड्रॉइट, सिंसियर, होशियार को कहते हैं। अब बताओ सर, शार्प, अब प्रूडेंट और सेज तो सिनोनिम हो गया, समझदार जिसको कह सकते हैं। इम्बेसिल बेवकूफ़ को कहेंगे, तो डांस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डांस। क्रेडिबल जिस पे भरोसा किया जा सके, तो इम्बेसिल मतलब बेवकूफ़, नादान जिसको कह सकते, तो डांस इसका सही सिनोनिम है। फैटल, डेडली, फैटल घातक, गंभीर, डेडली जिसको कह सकते हैं, सीरियस बोल सकते हैं, लीथल बोल सकते हैं, डेडली मिल गया ना सर। ल्यूमिनस तो शाइन करने से होता है, चमकने से होता है। सीरीन मतलब होता है एक तरीके से समझदार, जिसको आप सेन कह सकते हैं। हाँ, सीरीन मतलब समझदार ही होता है सर। हम्म, शांत जिसको कह सकते हैं, शांत, सीरीन, समझदार, है ना। प्लेसेड, काम, कंपोज्ड, अनरफल्ड, ये सब सीरीन हो गया sir, serene. Blunt side of his sword up. देखो तलवार की जो एक पैनी धार होती ना, जिसे आप कटिंग एज बोलते हैं, इसका ठीक उल्टा जो साइड साइड होता है उसी को ब्लंट कहते हैं, मोटा जिसको कह सकते हैं, जो उतना इफेक्टिव ना हो, उतना ताकतवर ना हो, उतना कारगर ना हो, तो शार्प नहीं होगा सर, डल होगा, क्योंकि ब्लंट का मतलब जिसमें धार ना हो तो वो शार्प ना हो, कमज़ोर। टिमिड तो डरपोक को कहते हैं सर, कीन ईगर को कहते हैं, उससे क्या मतलब है? टिमिड बोलते हैं डरे हुए को, डरपोक को, जिसे आप मीक बोल सकते हैं, डरपोक। इसमें क्या लिखा? ब्लंट साइड, वो जो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, ज़्यादा कारगर नहीं है, तो शार्प का उल्टा डल हो जाएगा।
बल्कि नहीं जानते सर, शरीर का अगर बल्कि होना है तो भारी होना, जिसको आप हैवी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? हैवी। अब आप बताओ सर, मैसिव हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? एरी हवा से, सॉफ्ट हल्का, स्कैंटी मतलब थोड़ा, स्कैंटी का मतलब ही होता है मीगर, लिटिल जिसको कह सकते हैं, जरा सा। मैसिव का मतलब होता है बहुत बड़ा, ह्यूज, समझ रहे हैं ना, बहुत बड़ा जिसको कह सकते हैं। तो बल्कि हैवी हो जाएगा। माइस्ट्रो उस्ताद को कहते हैं, किसको कहते हैं? उस्ताद को, काबिल आदमी को कहते हैं, एक्सपर्ट को कहते हैं, एमिनेंट को कहते हैं, माहिर को कहते हैं। एक वर्चुसो वर्ड होता है, V I R T U I S O, शायद ये स्पेलिंग होती है, वर्चुसो, काबिल, उस्ताद जिसको कह सकते, जीनियस हो जाएगा सर। स्लेंडर दुबला पतला, स्लेंडर मतलब दुबला पतला, स्लीक, स्लिम दुबला पतला, थिन, समझ रहे हैं ना, थिन हो जाएगा। और नोविस नया, नौसिखिया, जिसे आप टायरो बोल सकते हैं, नेव बोल सकते हैं, जिसे कोई अकल नहीं है किसी काम की, जो बिल्कुल नया नया है। जीनियस काबिल को। सिनाइल मतलब जो सठिया गया हो, जिस पर उम्र भारी पड़ रही हो। सिनाइल होने का ये मतलब होता है कि जब आप इनकेपेबल हैं सही डिसीजन लेने में, अपनी बुद्धि का मतलब जब एज भारी हो रही हो, जिसको आप डॉटरिंग भी कहते हैं शायद, ऐसे डॉटरिंग या डी ओ डबल टी होता है। सिनाइल का मतलब ही होता है जब किसी व्यक्ति का दिमाग काम ना करो, जो एबरेंट हो चुका हो, जो रिटार्डेड हो चुका हो, दिमाग जब काम ना कर रहा हो। गार्निश, यही है ना maestro. Garnish the drink with cranberries और a slice of fresh peach. Garnish किसको कहते हैं? गार्निश मतलब सजाना होता है सर, डेकोरेट करना, बढ़िया बना लेना एक तरीके से, समझ रहे हैं ना, हाँ, सजाना, गार्निश, डेकोरेट, डिज़ाइन कर लेना एक तरीके से, माला पहना देना, डिज़ाइन कर देना। अब बताओ क्या हो जाएगा? इम्बेलिश हो जाएगा। ब्लेमिश का मतलब तो कीचड़ है, जिसको आप स्टेन कह सकते हैं, ब्लेम कह सकते हैं, टार्निश। डिसमेंटल का मतलब होता है उखाड़ना, जिसको कह सकते हैं, जिसे आप अपरूट कह सकते हैं। डिसमेंटल मतलब हटाना, तोड़ फोड़ करना, जिसको डिसेंबल कह सकते हैं।
ये मंच के लिए इस्तेमाल होता है डिसमेंटल। जैसे एक मंच बनाया गया किसी के लिए, किसी प्रोग्राम के लिए, फिर चार पाँच दिन के प्रोग्राम के बाद उस मंच को खाली कराया गया, हटाया गया, डिसमेंटल। जैसे कोई भी फंक्शन हमारे आपके यहाँ होता है, टेंट लगता है, फिर चार पाँच घंटे के बाद वो टेंट जो है हटा लिया जाता है, तो वो डिसमेंटल किया जाता है तब। वेंड मतलब होता है टेढ़े मेढ़े रास्ते पर जाना, मतलब वही जैसे अभी पीछे आपने पढ़ा नहीं था, ये सिनाइल टाइप का कुछ वैसा ही, टेढ़े मेढ़े रास्ते पे जाना, मतलब प्रोसीड करना लेकिन सब सही सीधे सीधे जा रहे हो, तुम टेढ़े मेढ़े जा रहे हो, तो वेंड हो जाएगा। अनकैनी, बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड है सर, रहस्यमयी, रहस्य रहस्यात्मक, जिसको आप एनिग्मेटिक कह सकते हैं, मिस्टीरियस कह सकते हैं, ठीक है। हाँ, और कई बार सर एक सेकेंड, हम्म, अनकैनी तीखे को कह सकते हैं, समझ रहे हैं ना, जो चीज़ें क्लियर नहीं, अनकैनी, रहस्यमयी, मिस्टीरियस, तो क्या होना चाहिए बताइए सर। रेकलेस तो आलसी को कहते हैं, जिसे आप इम्पल्सिव बोल सकते हैं, केयरलेस बोल सकते हैं। इनसाइटफुल दूरदर्शी को बोलते हैं, जिसे आप प्रोविडेंट कह सकते हैं, फ्यूचरिस्टिक बोल सकते हैं, दूरदर्शी जिसे आगे का दिख रहा है। डिरेंज का मतलब ही होता है कि जब एक प्रकार से आदमी पागल हो गया हो, मैड हो, क्रेजी हो, सनकी हो, सेनाइल हो चुका हो, जब हाँ दिमाग ना उसका काम करता हो, स्पूकी हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा? स्पूकी, मतलब जो चीज़ें रहस्यमयी हो, स्ट्रेंज हो, फ्राइटनिंग हो, जो चीज़ें रहस्यमयी होती है वो हल्का फुल्का आपको डराती भी तो है, फैसिनेट भी करती हैं, अट्रैक्ट भी करती हैं और डरवाती भी हैं, तो फिर स्पूकी, स्ट्रेंज एंड फ्राइटनिंग, ठीक। डिरेंज, डी अरेंज से बनता, अरेंज्ड फॉर्म में ना हो, डिरेंज्ड हो, तो कहीं भी जा रहा हो तो ऐसा पागल ही तो होता है। रेकलेस लापरवाह को कहते हैं। इनसाइटफुल जो अंदर का देख सकता, दूर का देख सकता है। ऑगस्ट, ऑगस्ट का मतलब होता है सर एक तरीके से जो योग्य लोग होते हैं, काबिल लोग होते हैं, हाँ मतलब जिनको, जिनका समाज में एक वैल्यू होता है, जिन्होंने बहुत कुछ अचीव किया होता है, उनको कहते हैं। जैसे एमिनेंट हो गया, हाँ जैसे जो ल्यूमिनरीज होते हैं, जो डिस्टिंग्विश्ड पीपल होते हैं, डिस्टिंग्विश्ड, जो डिसर्निंग होते हैं, जो भीड़ में दूसरों से अलग होते हैं, बहुत योग्य लोगों को बोलते हैं ऑगस्ट। सो एमिनेंट हो जाएगा। इमिनेंट का मतलब होता है निश्चित, जिसको आप इमीडिएट भी कह सकते हैं, ठीक, तत्काल जिसको कह सकते हैं, इमीडिएट, जो चीज़ जल्द से जल्द होगी और नुकसानदायक होगी, इसे आप इम्पेंडिंग भी बोल सकते हैं, इम्पेंडिंग। तो जो जैसे बाढ़ तो आनी है तो वो इमिनेंट है, परमानेंट तो जो फिक्स है। इलिसिट का मतलब होता है जो चीज़ें इलीगल है, गैर कानूनी है। तो ऑगस्ट मतलब काबिल, योग्य, जिसे आप ल्यूमिनरी, डिस्टिंग्विश्ड और <clears throat> डिसर्निंग और एमिनेंट बोल सकते हैं। मैंडेट, ये तो पॉलिटिकल का, पॉलिटिक्स का टर्म है, पॉलिटिकल टर्म। मैंडेट, जब आप मेजॉरिटी में चुनाव जीतते हैं ना, स्पष्ट बहुमत जिसको कह सकते हैं, मैंडेट, बहुमत। सर इसको जनादेश कहते हैं, मैंडेट। ध्यान से देखेंगे तो मैंडेट जो है मैंडेटरी से बना हुआ नजर आएगा। मैंडेटरी जो एक तरीके से कंपलसरी है। जनादेश का मतलब भी तो होता है कि जो जन का आदेश है, लोगों का आदेश है, आदेश का पालन करना ज़रूरी होता है। मैंडेट का मतलब ही होता है जब आपको लोगों ने आदेश दिया है कि जाओ तुम विपक्ष में जाके बैठो, जाओ तुम सत्ता में जाके बैठो। मैंडेट, हमें ये मैंडेट मिला है, हमें ये मैंडेट मिला है, मतलब हमें ये कमांड मिली है, हमें वो कमांड मिली। हारी हुई पार्टी बोलती है कि हमें मैंडेट मिला है कि हम ऑपोजिशन में बैठे, जीती हुई पार्टी बोलती है कि हमें मैंडेट मिला है कि हम शासन करें। तो दोनों लोगों को एक कमांड दी गई है, एक ऑर्डर दिया गया है, राइट। तो संभवतः ये आज की क्लास का आखिरी वर्ड था। फर्स्ट 50 वर्ड्स होपफुली मैंने पढ़ा दिए हैं। अब जो भी 50 के आसपास बचे हुए वर्ड्स हैं वो इसके पार्ट 2 में आप सभी को पढ़ाए जाएंगे, राइट। हाँ, क्लास को ऑफ करने से पहले मैं आपको वही जानकारी फिर से दे दूं कि जो भी लोग ऑफलाइन क्लासेस नहीं कर सकते हैं, ऑफलाइन कर सकते हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप आइए। मैं आलमबाग लखनऊ में पढ़ाता हूँ सर, बिल्कुल आइए पढ़ने के लिए, राइट। लेकिन अगर आप ऑफलाइन नहीं आ सकते सामने से तो फिर ये तरीका है कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसके थ्रू ऑनलाइन कोर्स बाय कर सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं एक्सेस करने के, ऐसा कर सकते हैं, राइट। जिन भी स्टूडेंट जो भी तैयारी आप कर रहे हो, ग्रामर, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन, का बैच अवेलेबल है, बहुत सारा फ्री कोर्स भी अवेलेबल है। आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, जिस पे बहुत सारे क्विजेस अवेलेबल हैं, ग्रामर के, वोकैब के, चैप्टर वाइज, मिसलेनियस, बहुत कुछ अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल हमारा ये है, इसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये कॉन्टैक्ट नंबर है, किसी भी कंफ्यूजन की स्थिति में आप इसी पर कॉन्टैक्ट करें, राइट। फिर से वही बात, अगर आपने इंग्लिश पढ़ रखी है, अब आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, तो ये आपकी सारी आशंकाओं को दूर करते हुए बैच है। आपको हर हाल में इस बैच को ज्वाइन करने पे बेनिफिट ही बेनिफिट मिलेगा। इंग्लिश में आप जहाँ जहाँ स्टक हो रहे होंगे, फंस रहे होंगे, वहाँ वहाँ आप स्मूथली तैरना शुरू कर देंगे। ज़रूर बेनिफिट मिलेगा, हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा आपको, राइट। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में पार्ट टू में। तब तक के लिए आप यूं ही दम लगा के पढ़ते रहिए। Good luck, keep learning, bye bye, take care.